चलिए बात करते हैं अगली खबर की, जो कि भोपाल से ही, जहाँ एमपी में संविदा स्वास्थ्य कर्मियों की हड़ताल जारी है। आज अनिश्चितकालीन हड़ताल का बीसवां दिन है। स्वास्थ्य सेवाओं पर हड़ताल का असर पड़ रहा है। नियमितीकरण और निकाले गए कर्मचारियों की बहाली की मांग को लेकर यह हड़ताल 15 दिसंबर से शुरू हुई है और आज बीसवां दिन इस हड़ताल का। चलिए एक बार फिर रुख करते संवाददाता दुष्यंत का। दुष्यंत, आज अनिश्चितकालीन हड़ताल का बीसवां दिन है, आखिर क्या वजह है जो सरकार से बात नहीं बन पा रही संविदा स्वास्थ्य कर्मियों की?
और देखिए, बड़ी संख्या में जो संविदा स्वास्थ्य कर्मचारी हैं वो धरने पर बैठे हुए हैं, हड़ताल उनकी लगातार जारी है, कामकाज बंद किया हुआ है और इसका सीधे तौर पर असर जो है वो स्वास्थ्य सेवाओं पर अब पड़ने दिखने लगा है। और जिस तरीके से अगर पूरी स्वास्थ्य संविदा कर्मचारियों की बात करें तो वो लगातार 20 दिन से हड़ताल पर है। कोशिश उनकी तरफ से हर संभव कोशिश की गई कि सरकार और सरकार के नुमाइंदों से वो बातचीत हो सके और जो उनकी मांगे हैं उन मांगों पर सरकार क्या विचार कर रही है इसको लेकर भी उनसे चर्चा की जा सके, लेकिन अब तक किसी भी प्रकार से कोई भी बातचीत ना तो स्वास्थ्य विभाग के अधिकारियों की ओर से ना तो आ, सरकार की ओर से स्वास्थ्य कर्मचारियों से की गई है। और अब आ, देखना ये होगा कि ये 20 दिन की जो हड़ताल है वो आगामी कब तक चलने वाली है। आगामी समय में जिस तरीके से आ, जो स्वास्थ्य सेवाएं हैं उन पर और भी गंभीर असर जो है वो पड़ता हुआ नजर आएगा। और जिस तरीके से संविदा स्वास्थ्य कर्मचारियों की जो दो सूत्रीय मांगे हैं वो साफ तौर पर आ, सरकार को परेशानी में डाल सकती है। और इसी को लेकर सरकार फिलहाल किस तरीके की सोच रखती है या फिर जिस तरीके से आज कैबिनेट की बैठक जब आयोजित की जाएगी तो इस कैबिनेट की बैठक में क्या इस हड़ताल को लेकर भी चर्चा की जा सकती है, ये भी विचार करने वाली बात है। लेकिन जिस तरीके से जो हड़ताल और जो काम बंद स्वास्थ्य संविदा स्वास्थ्य कर्मचारियों ने कर रखा है उसका सीधे तौर पर असर जो है वो आम जनता पर देखने को मिल रहा है और स्वास्थ्य सुविधाएं जो है वो कहीं ना कहीं लचर होती हुई नजर आ रही है।
बिल्कुल दुष्यंत, हम देख सकते हैं किस तरह से बीसवां दिन है आज हड़ताल का और लगातार जो स्वास्थ्य कर्मी हैं अपनी मांगों को लेकर अड़े हुए हैं और सरकार लगातार जो इनकी मांगे हैं उसे नजरअंदाज कर रही है। हालांकि हमने देखा था पिछले दिनों किस तरह, किस तरह से राजपूत समाज की जो मांगे थी वो सीएम शिवराज सिंह चौहान ने सुनी और उसे पूरा कर दिया था, लेकिन 20 दिन से ये हड़ताल कर रहे हैं स्वास्थ्य कर्मचारी और इसका असर जो है सीधे आम जनता पर पड़ रहा है, देखने को मिल रहा है। बावजूद इसके सरकार इनकी सुन नहीं ले रही, इनकी मांगे नहीं सुन रही। अब देखने वाली बात होगी आखिर और कितने दिनों तक ये हड़ताल जारी रहेगी और ये भी देखना दिलचस्प होगा कि क्या आज कैबिनेट की बैठक में आज स्वास्थ्य कर्मियों के मुद्दे को लेकर भी, इनकी मांगों को लेकर आज कुछ विचार विमर्श किया जाता है। बहुत बहुत शुक्रिया दुष्यंत तमाम जानकारी के लिए। तो देखिए लगातार आज बीसवां दिन है और मध्य प्रदेश में संविदा स्वास्थ्य कर्मियों की हड़ताल जारी है। स्वास्थ्य सेवाओं पर हड़ताल का असर साफ तौर पर देखा जा रहा है और इसके साथ ही नियमितीकरण और निकाले गए कर्मचारियों की बहाली की मांग को लेकर भी स्वास्थ्य कर्मी पिछले 20 दिन से हड़ताल कर रहे हैं।